क्राइम की दुनिया में कुछ राज गहरे होते हैं और हर एक चेहरे में कई चेहरे छुपे होते हैं और हत्या के दाग बड़े गहरे होते हैं। मिटाने को सुराग परत दर परत कई पहर होते, लेकिन हर पर्दा हटेगा और हर राज खुलेगा। क्राइम सीन में बचता हर अपराधी फिरेगा। नमस्कार, क्राइम सीन में स्वागत है आप सभी का और आपके साथ मैं हूं एक बार फिर इश्तियाक अहमद, हाजिर हूं क्राइम में छिपी गुत्थी को सुलझाने के लिए। और आज हम क्राइम सीन में खबरों की शुरुआत करेंगे ट्रांसजेंडर की हत्या से, जहां पर एक मां ने अपने बेटे की हत्या कर दी है। जी हां, ट्रांसजेंडर महिला के रूप में जिंदगी गुजारने की चाहत रखने वाले 19 साल के बेटे को उसकी मां ने दर्दनाक मौत दी है। तमिलनाडु की सलेम पुलिस ने आरोपी मां को गिरफ्तार कर लिया है और मां के साथ 5 अन्य आरोपी भी गिरफ्तार किए गए हैं। और मृतक का नाम नवीन बताया गया, जिसने अपना नाम बदलकर अछीता रख लिया था। और चौंकाने वाली यह घटना अम्मा पलायम के कनगी स्ट्रीट की है और यहां पर 45 वर्षीय उमा देवी अपने पति से अलग होकर अकेले रह रही थी और उनके बेटे नवीन कुमार ने ट्रांस वुमेन बनने की कोशिश शुरू कर दी और ट्रांसजेंडर बनने के प्रयास में नवीन ने अपना नाम बदलकर अछीता भी रख लिया था और वो बेंगलोर में ट्रांसजेंडर समुदायों के सदस्यों के साथ भी रहता था। और नवीन अपनी मां के पास अक्सर आना जाना करता था और उमा देवी ने नवीन को ट्रांस वुमेन ना बनने की सलाह दी। जब वो नहीं माना तो उमा देवी और 5 अन्यों ने उस पर हमला बोल दिया और पिछले हफ्ते गंभीर रूप से घायल नवीन को एक सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन इलाज के दौरान नवीन ने दम तोड़ दिया। और पुलिस ने जांच में पाया कि नवीन की हत्या उसकी मां उमा देवी ने ही की है। और पुलिस के सूत्रों ने बताया कि उमा देवी ने पुरुष बने रहने के लिए नवीन को हार्मोन्स लेने के लिए भी मजबूर किया था और जब नवीन ने नहीं माना तो उमा देवी और उसके साथियों ने नवीन पर हमला कर दिया। और इस घटना के संबंध में पुलिस ने उमा देवी के अलावा वेंकटेश कामराज, कार्तिकेयन संतोष और शिव कुमार को भी गिरफ्तार किया और नवीन की मौत की पुलिसिया जांच अभी जारी है। मध्य प्रदेश के रीवा में एक दिव्यांग पति ने क्रूरता की सारी हदें पार कर दी। पारिवारिक कलह में उसने अपनी पत्नी के हाथ पैर को गड़ासे से काट डाला और पुलिस ने आरोपी पति को अभी फिलहाल गिरफ्तार कर लिया और पत्नी को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच की कर रही है और मामला रीवा जिले के रायपुर कुर्सलियान थाना के सेंदुरा गांव का है और पारिवारिक कलह में ये एक दिव्यांग पति ने क्रूरता की सारी हदें पार कर दी और रामकलेश कोरी ने अपनी 30 वर्षीय पत्नी लल्ली कोरी के हाथ पैर को काट डाला है और लल्ली गुजरात में ये नौकरी करता था और कुछ दिन पहले ही वो गांव में लौट कर आया और इसके बाद से घर में पारिवारिक कलह शुरू हो गई और रविवार को पति रामकलेश पत्नी लल्ली को खेत में लेकर गया और अनहोनी से बेखबर लल्ली को रामकलेश की नीयत पर कोई संदेह नहीं था।
लेकिन आरोपी पति पहले से ही योजना बनाकर आया हुआ था और उसने गड़ासा छिपा रखा था। जैसे ही मौका मिला गड़ासे से ताबड़तोड़ वार करके पत्नी के हाथ पैर काट डाले और पत्नी की चीख पुकार सुनकर ग्रामीण मौके पर पहुंचे और पुलिस को सूचना दी गई। और घटना के बाद पति को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और आरोपी पति एक हाथ से दिव्यांग बताया गया और उसने पत्नी के हाथ पैर क्यों काटे और उस पर हमला क्यों किया, इसकी अभी जानकारी जुटाई जा रही। और पत्नी को गंभीर हालत में इलाज के लिए संजय गांधी अस्पताल में सर्जरी वार्ड में भर्ती कराया गया और घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस बल भी पहुंच गया और घायल महिला के हाथ पैर जब्त कर हॉस्पिटल ले जाया गया और यहां डॉक्टरों ने ऑपरेशन कर हाथ पैर को जोड़ दिया और अब महिला की हालत खतरे से बाहर है। और पुलिस ने आरोपी पति पर 307 हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर हिरासत में लिया है और अभी उससे पूछताछ की जा रही। पंजाब में कपूरथला में गुरुद्वारे में बेअदबी के शक में भीड़ के हाथों मारे गए युवक के कई वीडियो सामने आए और इन वीडियो में देखा जा सकता है कि युवक से कुछ लोग गुरुद्वारे में पूछताछ भी कर रहे हैं और युवक से उसका नाम पूछा गया और वो कहां से आया, इसका भाई कौन है और इस तरह के उससे कई सवाल किए गए। यानी इन वीडियो को देखकर साफ कहा जा सकता है कि युवक से काफी देर पूछताछ की गई और बाद में उसकी हत्या कर दी गई। और वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ लोग उससे उसका नाम भी पूछ रहे हैं, लेकिन वो ठीक से नाम नहीं बता पाता। और इसके बाद उससे पूछा जाता है कि वो कहां से आया, इस पर युवक कहता है कि दिल्ली। इसके बाद उससे पूछा जाता है कि वो कपूरथला में कहां रहता है और उसका भाई का क्या नाम है और नंबर क्या है, और युवक ज्यादा जानकारी नहीं दे पाता। और इतना ही नहीं, युवक पूछताछ के दौरान पानी भी मांगता है और कुछ लोग पानी देने से मना कर देते हैं। वीडियो में महिला की भी आवाज सुनाई दे रही है और वीडियो में युवक से पूछा जा रहा है कि वो गुरुद्वारे में क्यों आया और उससे पूछा गया कि वो कहाँ काम करता था और युवक से कहा जा रहा है कि वो सब सच बता दे कि वो किसके साथ काम करता है और उसे यहाँ किसने भेजा। अगर वो ये सब सच बता देगा तो उसे जाने दिया जाएगा और नहीं तो ये लोग छोड़ेंगे नहीं। और युवक का एक वीडियो और सामने आया और ये वीडियो लिंचिंग से पहले का बताया गया, जहां पर इस वीडियो में युवक से महिला पूछती है कि क्या वो कृष्णा बनना है, हालांकि वो जवाब नहीं देता और आगे बढ़ जाता। और इस वीडियो में युवक के हाव भाव से वो मानसिक विकलांग भी दिखाई दे रहा है। दिल्ली और हरियाणा पुलिस की रातों की नींद हराम कर देने वाले चोरों को सरगना को बिहार से गिरफ्तार कर लिया गया और यह सरगना बिहार के मुंगेर से पकड़ा गया और इस चोर ने अन्य साथियों के साथ मिलकर दिल्ली और हरियाणा में 116 से ज्यादा चोरी और फर्जीवाड़े की घटनाओं को अंजाम दिया था। दिल्ली और हरियाणा पुलिस की नाक में दम कर देने वाला चोरों का सरगना शातिर मनोज मिश्रा उर्फ सोनू मिश्रा बिहार के मुंगेर से गिरफ्तार हुआ और दिल्ली पुलिस ने मुंगेर पुलिस के सहयोग से खगड़पुर थाने के रथेता से मनोज को पकड़ा और आरोपी को हरियाणा पुलिस की भी तलाश कर रही थी। और वहीं दिल्ली पुलिस के मुताबिक मनोज मिश्रा इतना शातिर है कि अपने गैंग के लोगों की कानूनी मदद के लिए विशेष फंड की व्यवस्था भी रखता था। छोटे मोटे मामलों में अपने साथियों को पहले ही जमानत दिलवा देता था। और दिल्ली पुलिस की जांच में खुलासा हुआ है कि मनोज मिश्रा दिल्ली और हरियाणा में होने वाली चोरी की घटनाओं को पूरी प्लानिंग के साथ अंजाम देता था। घटना के बाद बिहार आकर छिप जाता था, लेकिन इस बार पुलिस ने गैर जमानती वारंट के साथ उसे तलाश कर दबोचा है और पुलिस मनोज को दिल्ली भी लेकर रवाना हो गई। और वहीं हरियाणा के फरीदाबाद में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया, जहां एक शख्स ने अपने छोटे भाई को अपनी मां के सामने ही चाकू से गोद कर मौत के घाट उतार दिया और वारदात को अंजाम देकर आरोपी भाई वहां से फरार हो गया और पुलिस इस मामले में शिकायत मिलने का इंतजार कर रही है। और मृतक की पहचान विष्णु के रूप में हुई है। और मृतक और आरोपी की मां ने बताया कि वारदात से पहले दोनों भाइयों ने शराब पी थी और इसके बाद किसी बात को लेकर दोनों के बीच झगड़ा हो गया और उसने दोनों को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन दोनों आपस में भिड़ गए। और इस बीच महिला के बड़े बेटे सोनू ने अपने छोटे भाई विष्णु पर चाकू से हमला कर दिया, जिसके चलते उसकी मौके पर ही मौत हो गई। और मृतक के एक रिश्तेदार के मुताबिक मृतक विष्णु की उम्र करीब 20 साल बताई गई और घटना के बाद से ही उसका आरोपी भाई सोनू फरार बताया गया। और वहीं एसीपी सतपाल यादव ने बताया कि उन्हें बादशाह खान सिविल अस्पताल से सूचना मिली थी कि जांच करने पर पता चला कि दो भाइयों में देर रात आपस में चाकू चले, जिसमें बड़े भाई ने छोटे भाई को चाकू मार दिया था, जिसके चलते छोटे भाई विष्णु की मौत हो गई। और वहीं एसीपी यादव ने आगे बताया कि फिलहाल इस मामले में मृतक के परिजनों की तरफ से कोई भी शिकायत पुलिस को नहीं दी गई और शिकायत मिलने के बाद ही पुलिस आरोपी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाएगी और मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवा दिया गया है। गोपालगंज के ग्रामीणों ने एक बोलेरो में लदी शराब लूट ली और बोलेरो का ड्राइवर तस्करी करके विदेशी शराब की बोतलें लेकर जा रहा था और रास्ते में बाइक से टक्कर होने के बाद विवाद होने पर वो गाड़ी छोड़कर भाग गया और गाड़ी में शराब भरी देख ग्रामीणों में इसे लूटने की होड़ मच गई और इसका वीडियो अब वायरल भी हो रहा है। और पुलिस ने एक तस्कर सहित आठ लोगों को हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ शुरू कर रही है। और घटना के संदर्भ में बताया जाता है कि यूपी से एक बोलेरो गोपालगंज मीरगंज रोड के रास्ते महेचा मोड़ होते हुए बदरजीमी की तरफ जा रही थी। वो बदरजीमी के तरफ जाने के दौरान बोलेरो ने महेच मोड़ के समीप बाइक सवार युवक को ठोकर मार दी और ठोकर मारने के बाद बोलेरो अनियंत्रित होकर पेड़ में जाकर टकरा गई और इस दौरान बोलेरो में भारी मात्रा में विदेशी शराब रखे होने की सूचना ग्रामीणों को मिली और मौके पर पहुंचकर ग्रामीण बोलेरो से शराब लूटने लगे और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। और वहीं सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और उसने बोलेरो सवार एक युवक के अलावा कई ग्रामीणों को हिरासत में लेकर पूछताछ भी कर रही है। और थाना अध्यक्ष अब्दुल मजीद ने कहा कि इस मामले में कई लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही। और वहीं हथुआ एसडीपीओ नरेश कुमार ने बताया कि वायरल हुई वीडियो से चिन्हित करते हुए शराब लूटने वाले आठ लोगों को पकड़ा गया और गिरफ्तार व्यक्ति उचका गांव के महेचा के रहने वाले बताए गए। झारखंड के धनबाद नगर निगम के एक अफसर पर उन्हीं की ही मौसेरी बहन ने दुष्कर्म करने का आरोप लगाया और पीड़िता अपने माता-पिता के साथ धनबाद महिला थाना पहुंची और पूरी आप बीती बताई और फिर लिखित शिकायत दी गई और धनबाद महिला थाना पुलिस ने नगर निगम के अफसर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लिया और पीड़िता बिहार के जहानाबाद की रहने वाली बताई गई और लड़की पिछले एक साल से नगर निगम के अफसर के साथ धनबाद में रहती थी और लड़की मेडिकल लैब टेक्नीशियन का कोर्स करने के बाद धनबाद के एक निजी अस्पताल में इंटर्नशिप कर रही थी। और पीड़िता ने बताया कि 22 नवंबर को जब वो फ्लैट पर पहुंची तो वहां मौसेरे भाई और उसके पिता मौजूद थे और सभी ने एक साथ खाना खाया और मौसेरे भाई ने दूध में हल्दी मिलाकर पीने को दिया और दूध पीने के बाद चक्कर आने लगे और वो बेहोश हो गए और बेहोशी की हालत में उसने बताया कि उसके साथ मौसेरे भाई ने दुष्कर्म किया और उसने मांग की कि उसे न्याय चाहिए। और इस मामले में धनबाद पुलिस ने बताया कि एक लड़की ने अपने ही मौसेरे भाई पर दुष्कर्म का आरोप लगाया और मामले में एफआईआर दर्ज कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई भी की जा रही है। और वहीं छत्तीसगढ़ में मंगलवार सुबह नक्सलियों की एक बड़ी साजिश नाकाम हो गई और यहां के दंतेवाड़ा में सुरक्षा बलों की टुकड़ी पर नक्सलियों ने आईईडी ब्लास्ट किया और राहत की बात यह रही कि इस ब्लास्ट में कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। हालांकि एक जवान मामूली रूप से जरूर घायल हुआ है और दंतेवाड़ा एसीपी ने बताया कि नक्सलियों का इरादा बड़ा हमला करने की थी और इसके लिए उन्होंने आईईडी का इस्तेमाल किया था। और एसीपी अभिषेक पल्लव ने बताया कि यह हमला सुबह आठ बजे किया गया और उस समय सभी जवान बोडली कैंप से करियामेटू की ओर ऑपरेशन के लिए निकले थे और कैंप से करीब 650 मीटर की ही दूरी पर नक्सलियों ने आईईडी विस्फोट किया, जिसमें एक जवान घायल हो गया।
और सभी जवान सुरक्षित बताए गए। और एसीपी अभिषेक ने बताया कि तलाशी के दौरान मौके पर से चार जिंदा आईईडी बम भी बरामद हुए और मामले की ओर जांच की जा रही है। दिल्ली में आईएएस की तैयारी करने वाले युवक की हत्या का मामला पुलिस ने सुलझा लिया और पुलिस ने कत्ल के इल्जाम में तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया, जिन्होंने रोड रेस की मामूली सी घटना के बाद युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी थी। और अहम बात यह है कि इस मामले का खुलासा करने के लिए 300 पुलिसकर्मियों की मदद ली गई और पुलिस के मुताबिक बीती 14 दिसंबर की रात को मंगोलपुरी इलाके में एक शख्स को चाकू मारने की पीसीआर कॉल पुलिस को मिली थी और सूचना के आधार पर पुलिस मौके पर पहुंची तो पता चला कि वहां दो लोगों को चाकू मारा गया था और पुलिस ने फौरन दोनों घायलों को लेकर अस्पताल में भर्ती करवाने पहुंची, लेकिन अस्पताल में जांच के बाद पुलिस ने 20 वर्षीय अमरदीप को मृत घोषित कर दिया और ज्यादा खून बह जाने की वजह से अमरदीप की मौत हो गई थी, जबकि उसके 20 साल के दोस्त सागर को इलाज शुरू कर दिया गया और पुलिस ने पूरे मामले की जांच पड़ताल शुरू की और मौका वारदात के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली गई और सीसीटीवी फुटेज के आधार पर हमलावरों की पहचान कर ली गई, जिनमें रौनक, पीयूष और रोहित नाम के लड़के शामिल थे। और इसके बाद दबिश देकर पुलिस ने रोहित को सबसे पहले गिरफ्तार कर लिया, लेकिन बाकी आरोपी अभी तक पुलिस की पहचान पहुंच से बाहर थे और वो पुलिस से बचने के लिए उधर उधर भाग रहे थे। और वहीं पकड़े गए आरोपी रोहित ने पूछताछ में बताया कि वारदात के दिन वो सब मिलकर घर से कहीं जा रहे थे और रास्ते में अमरदीप और सागर उन दोनों से टकरा गया और इसके बाद कहासुनी होने लगी और बाद में अमरदीप और सागर अपने दोस्तों को लेकर वहां आ गए थे। इसके बाद चाकूबाजी की घटना हुई और इसी दौरान आरोपी पीयूष और रौनक ने अमरदीप को चाकू मार दिया था और पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार करने के लिए करीब 300 पुलिसकर्मियों की टीम लगाई और उत्तराखंड समेत दिल्ली और आसपास छापेमारी की गई। तब जाकर पुलिस ने पीयूष और रौनक को गिरफ्तार कर लिया और साथ ही पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल हथियार भी बरामद कर लिया है। यूपी की राजधानी लखनऊ में इंदिरा नगर के मानस विहार में किराए पर रहने वाले बेकरी दुकानदार राजेश बलेचा ने अपनी पत्नी श्वेता बलेचा की गोली मारकर हत्या कर दी और इसके बाद खुद को गोली से उड़ा दिया। अचानक घर के अंदर गोली चलने की आवाज सुनकर परिवार वाले कमरे की तरफ भागे, लेकिन अंदर से दरवाजा बंद था और सूचना पर पहुंची पुलिस ने दरवाजा तोड़कर शव को बाहर निकाला और इसके बाद पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। और पुलिस के मुताबिक शुरुआती पड़ताल में पारिवारिक कलह में हत्या और खुदकुशी की बातें सामने आई है और वहीं जिस पिस्तौल से गोली चली उसके लाइसेंस ना होने की बात भी सामने आई है और पुलिस इस मामले में हर पहलू पर पड़ताल कर रहे हैं और प्रभारी निरीक्षक इंदिरा इंदिरा नगर डॉक्टर रामफल के मुताबिक बेकरी कारोबारी चंद्रमल बलेचा मानस विहार में किराए पर रहते थे और परिवार में दो बेटे राजेश और तरुण है और राजेश की शादी श्वेता से करीब 10 साल पहले हुई थी। और पुलिस के मुताबिक परिवारजनों से पूछताछ में सामने आया कि दोनों में कुछ दिनों से विवाद चल रहा था और श्वेता और राजेश के बीच अक्सर विवाद हुआ करता था और स्थिति तलाक तक पहुंच गई थी। लेकिन श्वेता और राजेश का परिवार ऐसा नहीं चाहता था और दोनों की लगातार काउंसलिंग करते रहे। कुछ दिन सब ठीक चला, फिर दोनों में झगड़ा शुरू हो जाता था। और पुलिस के मुताबिक राजेश के पिता की तहरीर पर कार्रवाई की जा रही है और वहीं श्वेता के मायके वालों ने कोई आरोप नहीं लगाया। अगर आरोप लगाते हैं या कोई तहरीर देते हैं तो उसके हिसाब से कार्रवाई की जाएगी। आज के क्राइम सीन में इतना ही, फिर मुलाकात होगी क्राइम की कुछ चौंका देने वाली वारदातों के साथ और हमारी नजरों से नहीं बच पाएगा कोई भी अपराध, चाहे नेता हो या फिर आम इंसान, हर अपराध का होगा पर्दाफाश। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaryaa News.